मेरे गाँव में जो भी लड़की सोलह साल की होती उसकी शुद्धि की जाती थी। मैं भी जल्द से जल्द शुद्धि करवाना चाहती थी, क्योंकि मैंने देखा था जिस लड़की की भी शुद्धि होती थी उसे खूब सारे गहने और अच्छे अच्छे कपड़े पहनने को मिलते। इसीलिए मेरा भी मन करता कि मैं भी जल्दी से सोलह साल की हो जाऊँ। लेकिन मेरी बहन मुझे हमेशा समझाती कि कभी भी शुद्धि मत करवाना। मुझे समझ नहीं आता कि वह ऐसा क्यों कहती थी। फिर कुछ महीनों के बाद मेरी सहेली जब सोलह साल की हुई तो उसके माँ बाप ने उसकी शुद्धि करवा दी। लेकिन फिर मैंने देखा कि उसके बाद मेरी सहेली को कहीं पर भेजा जा रहा था और अगले दिन जब मैं अपनी सहेली से मिली तो उसकी बहुत ही बुरी हालत थी। वह ठीक से चल भी नहीं पा रही थी। जब मैं उससे इस सब की वजह पूछी तो मेरी सहेली ने मुझे जो भी कुछ बताया उसे सुनकर तो मेरे होश ही उड़ गए थे। मेरा नाम सीमा है। मैं जिस गांव में रहती हूँ वह दो भागों में बटा हुआ है। बचपन से मैं यही देखती आ रही हूँ कि जिस तरफ मैं रहती हूँ उस तरफ गांव के दूसरी पार वाले लोग कभी भी नहीं आया करते थे और मेरी पार वाले लोग कभी भी दूसरी तरफ नहीं जाया करते थे। अगर कभी कोई गलती से भी उस पार चला जाता तो दूसरी तरफ के लोग उसे बहुत बुरी तरह से मारते पीटते थे। पहले तो मुझे ये सब समझ में नहीं आता था कि आखिर ऐसा क्यों है कि हम उस पार क्यों नहीं जा सकते। मैं पढ़ने में बहुत होशियार थी और बचपन से ही बहुत सवाल जवाब करती थी। इसीलिए जब मैंने ये सब देखा तो मैंने अपनी माँ से पूछा, लेकिन क्योंकि मैं छोटी थी तो मुझे उनकी कोई भी बात पल्ले नहीं पड़ती थी। लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई मुझे ये समझ आता गया कि हम जिस जाति के हैं उस जाति के लोग उस तरफ नहीं जा सकते, क्योंकि उस तरफ के लोग हमें अपने से नीची जाति का समझते हैं और खुद को ऊंची जाति का। मैंने माँ से कई बार पूछा कि ये ऊंची जाति और नीची जाति कैसे पता चलती है, तो माँ हमेशा मुस्कुरा कर कहती कि भगवान जिसे जहाँ पैदा कर देता है बस वही उसकी जाति होती है, और ये हम नहीं बता सकते कि किसकी जाति ऊंची है और किसकी नीची। सदियों से ऐसा ही चला आ रहा है, जो पहले से बता दिया गया है वही सबने मान लिया है। मैं जिस जाति में पैदा हुई थी उस जाति की लड़कियां जैसे ही सोलह साल की होती थीं उनकी शुद्धि करने की प्रथा मेरे गांव में थी। जब भी किसी लड़की के साथ ये प्रथा होती तो मेरे गांव के मंदिर में किसी मेले के जैसा आयोजन होता। हम लोगों को ये सब देखकर बहुत मज़ा आता है, क्योंकि मैं बचपन से ही देखती चली आ रही थी कि जिस भी लड़की की शुद्धि होती उसे खूब सारे गहने और कपड़े पहनने को मिलते, साथ ही साथ खाने पीने की भी बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें भी दी जाती। मैं और मेरी सहेली जब भी कोई लड़की शुद्धि की प्रथा से गुजरती उसे देखने झट से मंदिर पहुँच जाते थे, क्योंकि इसका आयोजन देखने में हमें सबसे ज़्यादा मज़ा आता था और बहुत ज़्यादा खुशी मिलती थी। हम हमेशा एक दूसरे से कहते कि जल्दी से हम लोग भी बड़े हो जाएं और फिर हमारी भी शुद्धि होगी और देखना हमारे पास भी बहुत अच्छे अच्छे गहने और कपड़े होंगे। वैसे तो हमेशा से ये देखा गया था कि जिन घरों में लड़कियां पैदा होती थीं वहाँ मातम छा जाता था, लेकिन बस मैंने अपनी ही जाति के लोगों में देखा था कि अगर उनके यहाँ पर लड़की पैदा होती तो खुशियाँ ही खुशियाँ मनाई जाती। इसके पीछे क्या कारण था ये समझने के लिए मेरी उम्र बहुत छोटी थी। मेरे घर में मेरे माता पिता, एक बड़ी बहन और एक छोटा भाई था। मेरी बहन मुझसे तीन साल बड़ी थी, लेकिन वह मेरी सहेली की तरह ही थी। मैं अपनी हर बात अपनी दीदी को बताया करती थी और मेरी दीदी भी मुझसे अपनी सारी बातें शेयर किया करती थी। हम लोग साथ में खुशी खुशी स्कूल जाते और घर वापस आते। क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बोलती थी इसलिए मैंने गांव में बहुत सी लड़कियों से दोस्ती कर रखी थी, जिनमें मुझसे उम्र में बड़ी लड़कियां भी मेरी सहेलियां थीं। जब मेरी दीदी सोलह साल की हुई तो उसकी शुद्धि का आयोजन शुरू कर दिया गया, लेकिन वह बहुत बुरी तरह से रो रही थी और माता पिता के आगे गिड़गिड़ा रही थी कि मुझे शुद्धि नहीं करवानी। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा था कि दीदी इस तरह का व्यवहार क्यों कर रही है, क्योंकि शुद्धि करवाने में तो बहुत मज़ा आता था, कितने सारे गहने मिलेंगे और कपड़े। लेकिन क्या दीदी को गहने और कपड़े नहीं चाहिए थे? मैंने जब दीदी से कहा कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं, आपको तो कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलेंगी, फिर आप शुद्धि से क्यों मना कर रही हैं, तो वह मुझसे बोली, सीमा तुम अभी छोटी हो, तुम इन सब चीज़ों को नहीं समझोगी, लेकिन मेरी बात कान खोल कर सुन लो, शुद्धि बहुत बुरी चीज़ है जिससे तुम्हें बहुत तकलीफ़ होगी, इसीलिए कभी भी इसे मत करवाना, बल्कि पढ़ लिख कर कोई बड़ी अफसर बनना और हो सके तो इस गांव की लड़कियों को बचा लेना। मुझे ये बात समझ ही नहीं आई कि दीदी ऐसा क्यों कह रही हैं कि शुद्धि से बहुत तकलीफ़ होती है और गांव की लड़कियों को बचाना, जबकि मैंने तो आज तक जिन भी लड़कियों को शुद्धि करवाते हुए देखा था वह तो बहुत ही खुश नज़र आती थी। जिस दिन दीदी को इस रिवाज के लिए लेकर जा रहे थे उस दिन वह बहुत ही बुरी तरह से गिड़गिड़ा रही थी, लेकिन किसी ने भी उसकी एक ना सुनी। मैंने भी माँ बाबूजी से यही कहा कि दीदी अगर अपनी शुद्धि नहीं करवाना चाहती है तो फिर आप लोग उसके साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? देखिए वह कितना रो रही है। अगर उसे शुद्धि से खुशी नहीं मिलती तो मत करो ये सब। लेकिन मेरी बात किसी ने भी नहीं सुनी, बल्कि बाबूजी ने मुझे डांट कर वहाँ से भगा दिया। इस पूरे आयोजन के दौरान दीदी लगातार रोती रही, लेकिन किसी ने भी उसके आंसुओं पर कोई ध्यान नहीं दिया, जबकि उसे देखकर मैं बहुत रो रही थी, क्योंकि मैं अपनी दीदी से बहुत प्यार करती थी। शाम तक आयोजन जब पूरा हो गया तो हम सब घर की तरफ लौटने लगे, लेकिन मैंने देखा कि दीदी को एक डोली में बिठाकर कहीं पर भेजा जा रहा था। मुझे ये बात बिल्कुल भी समझ नहीं आई कि जब हम सब लोग घर जा रहे हैं तो फिर अकेले दीदी को अब इतनी रात में कहाँ पर भेजा जा रहा है। मैंने माँ से जब इस बारे में पूछा तो उन्होंने मेरी बातों को टाल दिया, लेकिन मुझे इस सवाल का जवाब हर हाल में चाहिए ही था। फिर मैंने गांव की कुछ बड़ी लड़कियों को आपस में इस तरह की बातें करते सुना कि अब मेरी बहन को ठाकुर की हवेली पर लेकर जाया जाएगा। ठाकुर की हवेली का नाम सुनकर तो मुझे बहुत तेज़ घबराहट होने लगी, क्योंकि ठाकुर साहब तो बहुत ही बड़े आदमी थे और बहुत गुस्सैल भी। सभी गांव वाले उनकी बहुत इज्जत करते थे और उनसे बहुत डरते भी थे। लेकिन मेरी दीदी को ठाकुर की हवेली पर क्यों लेकर जाया जा रहा था, ये मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आया। मैं घर आकर जब दोबारा से अपनी माँ से सवाल जवाब करने लगी तो मेरे बापू ने मेरे गाल पर एक तमाचा मार के मुझे चुप करा दिया। मैं पूरी रात बिलख कर रोई, लेकिन मेरे सवालों का जवाब मुझे किसी ने भी नहीं दिया। पाँच दिन के बाद दीदी घर वापस आई और उसे देखकर मैं तो बहुत खुश हुई, लेकिन दीदी की हालत मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रही थी। वह बहुत कमज़ोर लग रही थी, वह ठीक से चल भी नहीं पा रही थी और उसे कई जगह पर चोटें लगी हुई थीं। मैंने उसे गले से लगा लिया और वह भी मुझसे लिपट कर फूट फूट कर रोने लगी। मैंने पूछा, दीदी ये चोटें कैसे लगी? तो वह बोली, कुछ नहीं, मैं गिर गई थी बस। तू ये सब छोड़, जा मेरे लिए पानी ले आ। उस दिन के बाद से दीदी हमारे साथ ही रहने लगी, लेकिन अब दीदी स्कूल नहीं जाती थी और ना ही अपनी सहेलियों से मिलने जाती थी। वह पूरा पूरा दिन गुमसुम सी ही घर पर रहती और घर का काम करती रहती। मैंने सोचा अब तो दीदी घर आ गई है तो धीरे धीरे हो सकता है वह फिर से पहले जैसी हो जाए और स्कूल जाने लगे। लेकिन एक दिन जब मैं स्कूल से वापस लौटी तो मैंने देखा कि दो तीन आदमी मेरे घर से बाहर निकल कर जा रहे थे और उन्होंने बहुत सारे रुपए मेरे पिताजी के हाथ में पकड़ा दिए और ये कहकर गए कि वह कल सुबह तड़के ही आ जाएंगे। मैं चुपचाप ये सब देख रही थी, लेकिन मार के डर की वजह से मैंने किसी से कुछ भी नहीं पूछा। जैसे ही रात हुई, दीदी का सारा सामान बांधा जाने लगा। मैंने माँ से पूछा, दीदी कहीं जा रही है क्या? तो माँ ने कहा, हाँ, कल सुबह दीदी की विदाई हो जाएगी। मैंने कहा, दीदी की विदाई, लेकिन कहाँ? तो उन्होंने कहा, तेरी दीदी की शुद्धि हो चुकी है तो उसे उसका पति लेने आएगा। माँ की बात सुनकर मैं फिर से रोने लगी। मैंने कहा, लेकिन आप दीदी को क्यों भेज रहे हैं और दीदी की तो शादी हुई ही नहीं। जब मैंने सवाल जवाब शुरू किया तो माँ ने मुझसे कहा, यही इस गांव की प्रथा है, जिसकी शुद्धि होती है उसका मतलब वो शादीशुदा हो जाती है, उसे अपने पति के साथ ही जाना पड़ेगा। तू भी इसके लिए खुद को तैयार कर ले, क्योंकि सोलह साल का होते ही तुझे भी अपने पति के साथ जाना है। माँ की बातों ने मुझे थोड़ा डरा दिया, लेकिन उस समय मुझे दीदी की चिंता थी। मैं तुरंत ही भागकर दीदी के पास गई। मैंने कहा, दीदी आप कहीं मत जाना। तो वह रुआसी आवाज़ में बोली, सीमा मैंने तुझे कहा था ना, इसीलिए मैं तुझे शुद्धि से मना कर रही थी, क्योंकि अब तू मेरा ही हाल देख ले। अगले दिन माँ बाबूजी ने दीदी को अनजान आदमियों के साथ अकेले भेज दिया। इस बार वह बिल्कुल भी नहीं रो रही थी, शायद वह अंदर से मजबूत हो गई थी। धीरे धीरे साल बीत रहे थे। दीदी कुछ कुछ महीनों में घर आती और माँ बाबूजी उसे अलग अलग आदमियों के साथ भेज देते। और जब मैं पूछती कि ये कौन है तो माँ बताती कि ये तेरी दीदी के पति हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि हर बार जब दीदी किसी के साथ जाती है तो उसके अलग अलग पति क्यों होते हैं और फिर कुछ ही दिनों में वो उसे वापस भेज देते हैं। अब मुझे इतना तो समझ में आ गया था कि जब भी दीदी को किसी नए पति के पास भेजा जाता तो उसके बदले में बाबूजी को खूब सारे पैसे मिलते थे। मेरे गांव की कई लड़कियों को शुद्धि की प्रक्रिया के बाद ठाकुर की हवेली पर भेजा जाता रहा और उसके बाद वह अपने नए नए पतियों के पास भी भेजी जाती रहीं। धीरे धीरे समय बीता और फिर मेरी सहेली रमा के शुद्धि का समय आ गया। मैं अब पंद्रह साल की हो चुकी थी और वह सोलह साल की हो गई थी। वह अपनी शुद्धि से बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन मुझे दीदी की हालत याद थी तो मैंने उसे बहुत समझाया, लेकिन उसने मेरी एक भी बात नहीं मानी और बोली कि तू पागल हो गई है, देखना अब मेरे पास बहुत सारी चीज़ें होंगी। अब मैं क्योंकि बड़ी हो गई थी तो कुछ चीज़ें मुझे समझ आने लगी थी, लेकिन आज भी मेरे दिल में ये जिज्ञासा थी कि जो लड़कियाँ शुद्धि के बाद ठाकुर की हवेली पर भेजी जाती हैं, वहाँ उनके साथ ऐसा क्या किया जाता है कि उनकी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। शाम तक मेरी सहेली को ठाकुर की हवेली पर भी भेज दिया गया था और संयोग की बात ये थी कि उसी दिन मेरे गांव में एक बहुत बड़ा मेला भी लगा हुआ था, जिसमें गांव के इस तरफ वाले और उस तरफ वाले सभी लोग शामिल होने के लिए गए हुए थे। गांव की तरह मेले को भी दो भागों में बांटा गया था। मेरे पास इससे अच्छा और कोई भी मौका नहीं था ये देखने का कि आखिर हवेली में जो भी लड़कियां शुद्धि के बाद जाती हैं फिर उनके साथ आगे क्या होता है, क्योंकि गांव लगभग काफ़ी खाली था, कोई भी ये देखने वाला नहीं था कि कौन कहाँ पर जा रहा है। मेरे घर से भी माँ, बाबूजी और मेरा भाई गए हुए थे। मैंने तो जानबूझकर ही उन्हें ये बहाना बनाकर मना कर दिया कि मेरे आज पेट में दर्द हो रहा है, इसलिए मैं नहीं जाऊंगी। और जैसे ही घोर अंधेरा हुआ, मैंने एक कंबल ओढ़ लिया और दबे पांव गांव की गलियों से चुपके चुपके निकलने लगी और पीछे के खेतों से होते हुए ठाकुर की हवेली के पास पहुंच गई। लेकिन मैंने देखा कि ठाकुर की हवेली पर तो बहुत सख्त पहरा था। मैं किसी भी हाल में अंदर नहीं जा सकती थी, लेकिन मैं हार नहीं मान सकती थी। मेरे इरादे बचपन से ही बहुत मजबूत रहे थे। मैं तुरंत ही हवेली के पीछे की ओर पहुंची। मैंने सोचा अगर आगे से ना सही तो मैं पीछे से तो जा ही सकती हूँ। ठाकुर की हवेली के पीछे बहुत बड़े बड़े खपरैल लगे हुए थे, जिन पर मैं सर्र से चढ़ गई। एक कमरे की खिड़की खुली हुई थी, लेकिन मैं वहाँ तक पहुँच ही नहीं पा रही थी। फिर मैंने ध्यान दिया कि पास ही एक बड़ा सा पेड़ लगा हुआ है, जिसकी मोटी मोटी टहनियाँ खिड़की तक पहुँच रही थीं। मैं खपरैल से उतरकर तुरंत ही पेड़ पर चढ़ गई और संभल कर चलते हुए टहनियों के सहारे खिड़की के पास पहुंच गई। जैसे ही मैंने खिड़की के अंदर झांक कर देखा, मेरे तो पैर ही कांपने लगे। पूरा कमरा मेरी सहेली की चीखों से गूंज रहा था, लेकिन कोई भी उसकी पुकार सुनने वाला नहीं था। ठाकुर मेरी सहेली के साथ जो व्यवहार कर रहा था उसकी कल्पना मैंने सपने में भी नहीं की थी। वह बहुत ज़्यादा नशे में भी लग रहा था। लगातार मेरी सहेली पर वह जुल्म ढा रहा था और गलत काम कर रहा था। ये देखकर मैं पसीने से तरबतर हो गई और घबराहट की वजह से मेरा संतुलन बिगड़ गया और मैं टहनी से नीचे आ गिरी, जिसकी वजह से मेरे पैर में चोट लग गई।
जैसे तैसे मैं लंगड़ा लंगड़ा कर सबकी नज़रों से खुद को बचाते हुए अपने घर पहुंची, क्योंकि अगर मुझे कोई देख लेता तो मार मार कर अधमरा कर देता। हवेली का नज़ारा मेरी आंखों के सामने से जा ही नहीं रहा था। घबराहट के मारे मैं सदमे में आ चुकी थी। कई दिनों तक मैं किसी से कुछ भी नहीं बोली। कुछ दिन के बाद मेरी सहेली को उसके पति के पास भेज दिया गया था और अब मुझे अच्छे से समझ आ गया था कि मेरी दीदी इस सब के लिए क्यों मना कर रही थी। धीरे धीरे समय बीता और अब मैं सोलह साल की हो गई तो मेरे घर वाले मेरी शुद्धि की तैयारी शुरू करने लगे। मैंने इसका पुरजोर विरोध किया, लेकिन इसके बदले में मुझे सिर्फ बापू की मार ही मिली और मेरी शुद्धि के बाद ज़बरदस्ती मुझे भी हवेली पर भेजने की तैयारी होने लगी। लेकिन शायद मेरी किस्मत अच्छी थी। जैसे ही ठाकुर की हवेली की तरफ जाने के लिए मेरी डोली उठी, तभी खबर आ गई कि ठाकुर का देहांत हो गया है और पूरे गांव में शोर मच गया। हर कोई ठाकुर की मौत की खबर से दुखी था, लेकिन मैं बहुत खुश थी और बार बार ऊपर वाले का शुक्रिया अदा कर रही थी कि उन्होंने मुझ पर इतनी भयानक आप बीती बीतने से बचा लिया। इससे मेरे माँ बाप बहुत ज़्यादा दुखी थे, क्योंकि अगर मैं ठाकुर की हवेली पर जाती तो उसके बदले में उन्हें बहुत मोटी रकम मिलती, जिससे वह और ज़्यादा मुनाफा कमाते। लेकिन ठाकुर के देहांत से उनका बहुत मोटा मुनाफा मारा गया। मैं घर वापस लौट आई थी। कुछ दिन बीते तो मैं स्कूल जाने की ज़िद करने लगी, लेकिन मेरे माँ बाप ने मुझे साफ इनकार कर दिया कि अब पढ़ाई लिखाई बिल्कुल बंद, अब अपने पति के पास जा और वहाँ उनकी मन लगाकर सेवा कर। मैं अपनी पढ़ाई हर हाल में करना चाहती थी, जिसकी वजह से मैंने बहुत लड़ाई लड़ी, लेकिन उसका कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ। दो हफ्ते के बाद ही मुझे एक आदमी के साथ भेज दिया गया। जब मैं वहाँ पहुँची तो मेरे साथ उसने वही करने की कोशिश की जिसका मुझे पहले से ही अंदाज़ा था, क्योंकि वह मुझे लेकर ही इस चीज़ के लिए गया था। लेकिन मैं भी मन में ठान चुकी थी कि मैं अपने साथ वह सब नहीं होने दूंगी जो गांव की बाकी लड़कियों के साथ हुआ है। इसीलिए मैंने शुरुआत से ही उसके साथ बहुत अच्छा बनने का नाटक किया और हर रोज़ मैं उसे चुपके से किसी भी खाने पीने की चीज़ में नींद की दवा मिलाकर खिला देती थी, जिससे उसे होश ही नहीं रहता था। लेकिन मेरी ये चाल बहुत दिनों तक कामयाब नहीं रह पाई और उसे धीरे धीरे मुझ पर शक होने लगा, क्योंकि उसकी तो कोई इच्छा पूरी ही नहीं हो पा रही थी, जिसकी वजह से वह बहुत ज़्यादा खिसिया गया था और नाराज़ होकर मुझे मेरे घर वापस छोड़ गया। इधर मेरे माँ बाप मेरे लिए किसी दूसरे आदमी को देखने लगे।
दो तीन लोगों के साथ तो मैंने ऐसा व्यवहार किया जिससे वह मुझे पागल समझें और उन्हें लगा कि उन्हें मुझसे खतरा है, जिस वजह से उन्होंने मेरे माँ बाप के मुंह पर ही मुझे अपने साथ ले जाने से साफ इनकार कर दिया, जिससे मेरे माँ बापू मुझे हद से ज़्यादा चिढ़ने लगे थे। ये सब करते करते धीरे धीरे एक साल बीत गया। एक साल के बाद मुझे मेरे माँ बाप ने फिर से एक दूसरे आदमी के साथ किसी भी तरह से भेज दिया। वहाँ पहुंचकर मेरी ज़िंदगी तो नरक से भी ज़्यादा बदतर होने लगी थी, क्योंकि वह लोग पूरा पूरा दिन मुझसे ढेर सारा काम करवाते थे। लेकिन जिस दिन बात मेरी इज्जत पर आई, मैं मौका पाकर वहाँ से भी भाग गई। और जब मैं घर वापस आई तो उसके बदले में मुझे मेरे माँ बाप की तरफ से ढेर सारी मार मिली। इधर मेरे माँ बाप अपनी पूरी जान लगा रहे थे, लेकिन मैं भी हार नहीं मानना चाहती थी, क्योंकि मुझे अपनी दीदी की बात याद थी कि अगर मैं पढ़ लिख कर कुछ बन गई तो अपने गांव की लड़कियों को इस सब से बचा सकती थी। प्रथा के नाम पर जो भयावह खेल मेरे गांव में खेला जा रहा था, उसे मुझे हर हाल में बंद करवाना ही था। अब मैं बीस साल की हो चुकी थी और मुझे मेरे नए पति के घर पर भेज दिया गया था। उस दिन उसके परिवार वाले किसी शादी में शामिल होने के लिए गए हुए थे और वह नशे में पूरी तरह से धुत होकर मेरे साथ वह सब करने की कोशिश करने लगा। मैंने मौका पाते ही उसे एक ज़ोरदार धक्का दिया, लेकिन उसने मुझे बहुत ही मजबूती से पकड़ लिया। हमारे बीच बहुत देर तक खींचतान चलती रही, लेकिन इसके बाद मैंने उसे एक बार फिर से ज़ोर से धक्का देकर पीछे की तरफ धकेला, जिससे उसका सर दरवाजे पर जाकर टकराया और उसे चोट लग गई। वह दर्द से तिलमिलाने लगा। मैं मौका पाते ही तुरंत ही भागकर गेट के बाहर पहुंची। मैं लगातार सड़क पर दौड़ती ही चली जा रही थी। मुझे ये तो नहीं पता था कि मुझे कहाँ जाना है, लेकिन बस इतना पता था कि मुझे अब अपने घर वापस लौटकर बिल्कुल भी नहीं जाना है, क्योंकि अपने घर जाने का मतलब यही था कि मैं एक बार फिर से इसी तरह के दलदल में फंस जाती। मुझे कोई भी सुध-बुध नहीं थी कि मैं किस दिशा में जा रही हूँ, लेकिन मैं लगातार अंधेरे में दौड़ती जा रही थी और गाड़ियाँ मेरे आसपास से निकलती जा रही थीं। भाग भाग कर मैं बुरी तरह से थक चुकी थी, लेकिन मेरे कदम थे कि वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे कि तभी अचानक ही सामने से आई हुई एक गाड़ी से मेरी ज़ोरदार टक्कर हुई और उसके बाद मैं बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो मैं किसी के घर पर थी। मैं जैसे ही उठकर बैठी तभी एक लड़का मेरे पास आया और मुझसे बोला कि उठो मत, आराम से लेटी रहो, तुम अभी बहुत कमज़ोर हो।
उसे देखकर तो मैं बुरी तरह से घबरा गई, क्योंकि अब मुझे हर आदमी के अंदर भेड़िया नज़र आता था। वह शायद मेरे डर को भांप गया, इसीलिए वह तुरंत ही जाकर के अपनी माँ को मेरे पास बुला लाया। उसने मुझसे कहा कि तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो, तुम इस घर में पूरी तरह से सुरक्षित हो। उस लड़के का नाम रोहित था। रोहित की माँ ने उन दिनों मेरा बहुत ध्यान रखा। इतना तो प्यार मुझे मेरी माँ ने भी नहीं दिया था जितना प्यार रोहित की माँ ने मुझे किया। दो हफ्तों में ही मुझे रोहित की माँ से बहुत लगाव हो गया था। जब मैं दो हफ्ते में ठीक हो गई तो मैंने उनसे कहा कि अब मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। रोहित ने मुझसे कहा कि तुम बेशक यहाँ से जा सकती हो, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, लेकिन अब अगर तुम मुझे बताना चाहो तो बता सकती हो कि तुम उस रात बदहवास हालत में इस तरह सड़कों पर क्यों दौड़ रही थी। पहले मैंने सोचा कि अगर रोहित ने मेरी सच्चाई जान ली तो पता नहीं वह क्या करेंगे, लेकिन इतने दिनों में मैंने ये पाया था कि रोहित बहुत समझदार और सुलझे हुए इंसान थे। मैंने तो आज तक मर्द को सिर्फ भेड़िए के रूप में ही देखा था, लेकिन वो पहले मर्द थे जिनमें मुझे एक रक्षक दिखता था जो औरत की इज्जत करता था। इसीलिए मैंने अपनी पूरी कहानी रो रो कर रोहित को साफ साफ बता दी। मेरी कहानी सुनकर रोहित की माँ की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने मुझे गले से लगा लिया। वह बोली, मेरी बच्ची, तुमने बहुत कुछ झेला है, लेकिन अब तुम्हारे बुरे दिन आज से ख़त्म हो गए। रोहित मुझसे बोले कि तुम कहाँ जाना चाहती हो? मैंने कहा, मुझे अभी ये सब तो नहीं पता, लेकिन पहले मैं कोई काम ढूंढ लूँगी और फिर मैं अपनी पढ़ाई को वापस से शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं पढ़ लिख कर कोई बड़ी अफसर बनना चाहती हूँ ताकि मैं अपने गांव की लड़कियों को बचा सकूँ और जो मुझ पर बीती है वो अब दोबारा से कभी भी किसी भी लड़की पर ना बीते। रोहित ने कहा, तो फिर उसके लिए तुम्हें यहाँ से कहीं भी जाने की कोई ज़रूरत ही क्या है, वह तो तुम यहाँ पर रहकर भी कर सकती हो। मैंने कहा, लेकिन आपने मुझ पर पहले ही बहुत एहसान किए हैं, लेकिन अब मैं आपके और एहसान नहीं ले सकती, इसीलिए अब आप मुझे जाने दीजिए। वो बोले, एहसान की इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं है, तुम इस घर में रहना, मेरी माँ का ध्यान रखना। मैं तो वैसे भी अपनी माँ के लिए एक अच्छी केयर टेकर ढूंढ रहा था, क्योंकि माँ तो यहाँ अकेली रहती हैं। इस तरह से तुम्हें भी काम मिल जाएगा और मुझे भी केयर टेकर मिल जाएगी। उनकी बात मुझे ठीक लगी और मैं वहीं पर रुक गई।
अगले दिन सुबह रोहित मेरे पास आए और बोले, तैयार हो जाओ, दो घंटे में हम कहीं बाहर जाएंगे। उनकी बात सुनकर मैं थोड़ा सा चौंक गई कि आखिर रोहित मुझे कहाँ पर लेकर जा रहे हैं। मेरे अंदर थोड़ा सा शक पैदा होने लगा, लेकिन फिर भी उन पर भरोसा करने के लिए मैं मजबूर थी। दो घंटे के बाद हम लोग गाड़ी से निकल गए। रास्ता बहुत ज़्यादा लंबा था, इसीलिए मेरी कब आँख लग गई ये मुझे पता ही नहीं चला। जब रोहित ने मुझे नींद से जगाया तो सामने का नज़ारा देखकर तो मेरे होश ही उड़ चुके थे, क्योंकि वो मुझे वापस मेरे गांव में ले आए थे, जहां मेरे साथ वह खेल शुरू हुआ था। मैं ठीक मंदिर के सामने ही खड़ी थी, जहां आज फिर से किसी लड़की के शुद्धि की तैयारी हो रही थी और उसकी ज़िंदगी खराब करी जा रही थी। ये सब देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए और मेरे हाथ कांपने लगे। मैं रोहित पर बुरी तरह से चिल्लाई कि आप मुझे वापस यहाँ लेकर क्यों आए हैं, मैंने आप पर भरोसा करके बहुत बड़ी गलती की। लेकिन उन्होंने मेरी किसी बात पर ध्यान नहीं दिया और वह मेरा हाथ पकड़कर मुझे मंदिर के पास ले जाने लगे। मैं उनसे अपना हाथ छुड़ाती रही, लेकिन मैं पूरी तरह से नाकाम रही। जैसे ही हम दोनों मंदिर में पहुँचे, रोहित बहुत ज़ोर से चिल्लाए कि बंद करो ये घटिया काम। उनके चिल्लाते ही वहाँ एकदम सन्नाटा पसर गया। तभी कुछ आदमी वहाँ आए और वह रोहित पर चिल्लाने लगे कि तू कौन होता है ये सब रोकने वाला, ये हमारे गांव की प्रथा है जो बरसों से चली आ रही है, जिसे आज तक किसी ने भी नहीं रोका है, और तू कौन है जो इसे रोकने को कह रहा है। रोहित ने कहा कि अगर अभी के अभी ये सब बंद नहीं किया तो तुम सबका बहुत बुरा हाल होगा। रोहित के इतना कहते ही उन आदमियों में से एक ने रोहित पर हाथ उठाया, लेकिन रोहित ने इतनी ज़ोर का मुक्का उस आदमी के दिया कि वह ज़मीन पर धड़ाम से गिर पड़ा और उसके मुंह से खून निकलने लगा। तभी अचानक से मंदिर के सभी लोगों को पुलिस ने घेर लिया। हम सबको कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। तभी रोहित ने कहा कि मैं इस शहर का नया एसपी हूँ। उनके मुंह से ये सुनकर तो मेरा मुंह खुला का खुला रह गया। इसका मतलब इतने दिनों से मैं इतने बड़े अधिकारी के साथ रह रही थी। रोहित ने पुलिस वालों को आदेश दिया कि गिरफ्तार कर लो इन सबको। उस वक्त मैं जितनी खुशी महसूस कर रही थी मैं बता नहीं सकती थी। मैं जिस आदमी पर शक कर रही थी वह तो देवता निकला। ठाकुर के बाद उसके बेटों ने इस प्रथा की जिम्मेदारी ले ली थी, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया और रोहित ने गांव की सभी लड़कियों को इस घिनौनी प्रथा से मुक्ति दिला दी। मैं रोहित के साथ वापस लौट आई और उनकी माँ का ध्यान रखने के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी पूरी करने लगी। रोहित ने मुझे मेरी पढ़ाई में बहुत मदद की और उनके ही मार्गदर्शन में दो साल के बाद मैं एक आईपीएस ऑफिसर बन गई।
इसके बाद मैंने सबसे पहले अपनी दीदी को ढूंढा और उन्हें भी इस दलदल से मुक्ति दिलाई। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके मेरे चैनल को सपोर्ट करें। साथ ही अगर आप चाहें तो मुझे सुपर thanks भी खरीद कर दे सकते हैं। सुपर thanks का ऑप्शन आपको इस वीडियो के नीचे दिए हुए सभी ऑप्शंस में दिख जाएगा, जो कि हार्ट शेप में बने हुए डॉलर के साइन के तौर पर है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि आगे भी मैं आपको ऐसी ही अच्छी कहानियाँ सुनाती रहूँ। Thank you.